आपका भारत और रूस के बीच अभ्यास इंद्र-21, ये आपका सैन्य अभ्यास, संयुक्त सैन्य अभ्यास किया जा रहा है। और ये आप देखेंगे रूस के जो वोल्गोग्राद है ना, यहाँ किया जा रहा है। और आप लोगों को, अगर आप लोग अपने क्वेश्चंस पेपर पुराने उठा के देखते होंगे तो आपको मालूम होगा कि इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। यहाँ तक आप देखेंगे वनडे एग्जाम में देख लीजिए, स्टेट PCS हो, आपका सिविल सर्विस प्रीलिम्स हो, उसमें भी आ जाता है। और याद रखिए, जब आप रूस और भारत के संबंधों के बारे में कोई आंसर राइटिंग भी कर रहे होंगे तो वहां भी आप लोग इन फैक्ट को उपयोग कर सकते हैं। वहां आंसर लिखने में भी करंट से आप लोग उसे जोड़ सकते हैं। और आपको बता दूं कि ये अभ्यास करने का कोई उद्देश्य तो रहता होगा, तो इस तरह के अभ्यास करने का उद्देश्य यही रहता है कि एक से एक तरह से हमारा और उनका आपसी तालमेल बढ़े, हमारी दोस्ती गहरी हो, आपस में सहयोग हो। आप लोग देखते होंगे कि किसी सब्जेक्ट में आप मजबूत हैं, किसी सब्जेक्ट में दूसरा मजबूत होगा, आप दोनों पढ़ते होंगे ग्रुप बना के और एक दूसरे से साझा करते होंगे। तो वही इसी तरह से आप देखेंगे कि जो तकनीक है या और भी कुशलता है वो साझा करेंगे और इससे आप देखेंगे रक्षा सहयोग में भी बढ़ावा देखने को मिलेगा। यही इनका सब उद्देश्य होता है। और ये देखेंगे आप लोग कि 1 अगस्त से लेकर 13 अगस्त तक चलेगा। और याद रखिए बारहवां नंबर का है, बारहवां नंबर का है। एक बार पहले आप लोग क्या करिए कि रूस को देख लीजिएगा, map में आप लोग रूस के बारे में देख लीजिएगा। तो देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी, इसमें देखेंगे आप लोग कि एशिया में आपको हमारा प्यारा भारत देखने को मिलेगा। ये है आपका भारत। और आपको मालूम होगा कि रूस का कुछ भाग आपका एशिया में पड़ता है, कुछ भाग इसका यूरोप में भी पड़ता है। तो यहाँ आप लोग जैसे ही देखेंगे, यहाँ आपको देखने को मिलेगा क्या, वोल्गोग्राड, यही आपका किया जा रहा है। ये रूस का ही एक तरह से क्षेत्र है। और आप देखेंगे बहुत क्षेत्रफल में पहले नंबर पर है आपका रूस, मालूम ही होगा आपको। एक बार इसके पड़ोसियों को भी देख लीजिए आप लोग।
रूस की अगर हम लोग बात करें तो इसकी राजधानी को आपको मालूम होना चाहिए कि मास्को क्या है, मास्को है। और 1991 के पहले आप देखते होंगे कि सोवियत संघ कहलाता था रूस। 1991 में, नब्बे इक्यानवे में एक इसका विघटन होता है और रूस जो वर्तमान में देखते हैं ये आता है। तो यहाँ आप देख भी सकते हैं। इससे लगे हुए अगर हम लोग देशों की बात करें तो आप यहाँ देखिए नॉर्वे की सीमा भी आपको देखने को मिलेगी कि रसिया यानी कि रूस से लगती है। फिर आप देखिए कि फिनलैंड की भी लगती है। फिर आप देखेंगे एस्टोनिया, एस्टोनिया हो गया, लातविया हो गया, लिथुनिया हो गया, पोलैंड हो गया। उसके बाद आप देखेंगे पोलैंड, बेलारूस हो गया, यूक्रेन हो गया, जॉर्जिया हो गया, यहाँ जॉर्जिया, अजरबैजान देखने को मिलेगा यहीं। और उसके बाद आप देखेंगे यहीं कजाकिस्तान हो गया आपका। इसके बाद आप देखिए चाइना भी, मंगोलिया भी, इसकी भी सीमा लगती है। उत्तर कोरिया की सीमा भी आपकी रूस से लगती है। और जलीय सीमा आप देख सकते हैं कि जापान से भी लगती है। तो इन्हें याद रखिए। और अगर हम लोग भारत की बात करें तो यहाँ आपको भारत देखने को मिलेगा एशिया में। और आप सभी जानते हैं कि हमारी स्थलीय सीमा पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, चाइना, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार से लगती है। और जलीय सीमा आप देखते हैं कि श्रीलंका से लगती है। जो पाक जलडमरू है ना, ये आपकी श्रीलंका और भारत के बीच है। याद रखिए इस अभ्यास में इंद्र 21 में भारत और रूस के कुल 250 सैन्यकर्मी भाग लेंगे। कितने? 250। और भारतीय सेना के दल में मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री बटालियन शामिल होगी। और इस बटालियन को भारत के विभिन्न हिस्सों में कठिन प्रशिक्षण दिया गया है और जिसकी बदौलत बटालियन ने संयुक्त अभ्यास में हिस्सा लेने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इस अभ्यास के बारे में अगर हम लोग और भी कुछ पॉइंट देखें तो आपको देखने को मिलेगा कि दोनों देशों की सेनाएं अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी समूहों के खिलाफ संयुक्त कार्रवाई संबंध संयुक्त राष्ट्र के अध्यादेश के अनुपालन में आतंक विरोधी अभ्यास करेंगे। और इस सैन्य अभ्यास की शुरुआत 2003 में हुई थी। ये पॉइंट आप लोग विशेष तौर पर याद रखिएगा। इस अभ्यास की सबसे पहले शुरुआत कब हुई थी? 2003 में, जिसे दोनों देशों के बीच बारी-बारी से यानी कि एक-एक करके द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास के रूप में आयोजित किया जाता है। हालांकि पहला संयुक्त त्रिसेवा अभ्यास, त्रिसेवा अभ्यास का कहने का मतलब है कि इसमें आपकी तीनों सेनाएं शामिल होंगी, थल सेना भी, वायु सेना भी और नौसेना भी। तो ये आपका 2017 में पहली बार आयोजित हुआ था। और आपने देखा होगा कि भारत और रूस के बीच पिछला संयुक्त त्रिसेवा अभ्यास दिसंबर 2019 में भारत में आयोजित हुआ था। ये आप जानते हैं कि बबीना झांसी के पास पड़ता है, उत्तर प्रदेश में झांसी आप लोगों ने सुना होगा, ये वहाँ हुआ था। और पुणे में भी हुआ था और गोवा में भी एक साथ आयोजित किया गया था। तो पिछली बार का हमारे यहाँ हुआ था, इस बार रूस में हो रहा है।
इसके अगर आप, आप लोग महत्व की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के क्षेत्र में सैन्य कूटनीति सैन्य कोटि के हाल के वर्षों में राष्ट्रों के राजनयिक हितों को आगे बढ़ाने के लिए एक प्रमुख उपकरण के रूप में उभरी है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर के सैन्य अभ्यासों में भाग लेना सदस्य देशों के बीच उच्चतम स्तर के विश्वास और आत्मविश्वास का संकेत भी होता है। सैन्य अभ्यास सेनाओं को एक दूसरे के अभ्यास और प्रक्रियाओं को समझने, भाषा की बाधाओं को दूर करने और उपकरण क्षमताओं से परिचित कराने की सुविधा प्रदान करता है। और यह संयुक्त अभियानों की स्थिति में विशेष रूप से उपयोगी, चाहे वो युद्ध हो या फिर युद्ध के अलावा अन्य ऑपरेशन हो आपके, जैसे मानवीय सहायता, आपदा राहत, एंटी पायरेसी आदि। राष्ट्र एक समान कारण के लिए एक साथ आते हैं। संभवतः आप देखेंगे कि संयुक्त सैन्य अभ्यास का सबसे महत्वपूर्ण लाभ रणनीतिक संकेत प्रदान करना होता है। एक या अधिक देशों के साथ एक संयुक्त अभ्यास तीसरे देश को इस क्षेत्र में हमारे प्रभाव का संकेत देने और हमारे राजनयिक उद्देश्यों को आगे बढ़ाने के हमारे संकल्प का प्रदर्शन करने के लिए उद्देश्य कार्य करता है। और अप्रत्यक्ष तौर पर आप देखेंगे सैन्य अभ्यास सैनिकों और सेनाओं के बीच भाईचारा और, और सौहार्द यानी कि मधुर संबंध बढ़ावा देता है। और सद्भावना के अलावा आप देखेंगे राष्ट्र की सॉफ्ट पावर, संस्कृति, भाषा, रीति रिवाज, विश्वासों, भोजन की आदतों और जीवन शैली के आदान प्रदान का एक साधन भी होता है। ये आप कहिए कि इस अभ्यास की महत्व है, ठीक है, इंपॉर्टेंस है। और भी आप लोग देख लीजिए कि अन्य देशों के साथ हम अब जानते हैं कि हमारे सैन्य अभ्यास होते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस भी प्रीलिम्स में कई बार पूछ लिए हैं। मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसीलिए तो कहता हूँ कि कम से कम आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा, पाँच से छः साल पुराने। उसमें क्या रहता है कि आपको मालूम रहेगा कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, और उसी हिसाब से आप देखेंगे कि आप लोग उस टॉपिक पर ध्यान भी दे पाएंगे। गरुण शक्ति ये भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है। गरुण शक्ति भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है। एकुवेरिन ये मालदीव और भारत के बीच होता है। हैंड इन हैंड ये आपका चाइना और भारत के बीच होता है। बोल्ड कुरुक्षेत्र ये सिंगापुर और भारत के बीच होता है। मित्र शक्ति ये आप देखेंगे भारत और श्रीलंका के बीच होता है। नोमेडिक एलिफेंट ये आपका मंगोलिया के बीच होता है। शक्ति ये भारत और फ्रांस के बीच होता है। सूर्य किरण ये भारत और नेपाल के बीच होता है। युद्ध अभ्यास ये आप देखेंगे भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच होता है। कई बार इस तरह के क्वेश्चंस आपके वनडे एग्जाम में पूछ लेगा कि जो आपका हैंड इन हैंड अभ्यास है ये किन किन के बीच होता है, तो याद रखिए ये होता है आपका भारत और चाइना। तो इन सबको आप लोग याद रख सकते हैं। तो यही कहानी है आपकी।
बारहवें संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र-21 की। ठीक है, इसके बारे में जो भी पॉइंट आप लोगों को नोट करना है आराम से आप लोग कर लें, और आप लोग इस तरह के टॉपिक को अच्छे से पढ़ते रहा करिएगा। और जब आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो उसमें एक काम और कर, कर लिया करिएगा कि आप देखिए कि अगर कोई किसी देश के बीच आप देखिए कोई संयुक्त सैन्य अभ्यास हो रहा है, मान लीजिए कि आपका रस-, रूस और भारत के बीच हुआ है, तो रूस की map में स्थिति भी देख लिया करिएगा, रूस के बारे में और भी जो पॉइंट सामान्य जानकारी है उन्हें भी देख लिया करिएगा। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब हम लोग वर्ल्ड मैप्स कवर कर रहे थे तब आप में से कई लोगों के सवाल भी थे कि इतने सारे देश हैं, सभी के बारे में जानकारी इकट्ठी रख पाना, याद रख पाना मुमकिन है? मैं भी मानता हूं कि बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है सभी देशों के बारे में याद रख पाना, लेकिन याद रखिए कि आपकी परीक्षाओं में वहीं से क्वेश्चंस आते हैं जहां किसी कारण से कोई देश चर्चा में रहता है। तो आप लोग जो भी न्यूज़पेपर पढ़ते हैं उसमें अगर कोई देश दिखता है, चर्चा में रहता है, किस कारण चर्चा में है, तो इन सबको जानकारी देख लिया करिएगा थोड़ी बहुत। और करंट से आप देखेंगे ऐसे ही क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, हम लोग एक नए टॉपिक के साथ किसी मिलते हैं आगे।